दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल 1986 में रिलीज हुई Mithun Chakraborty साहब की सभी फिल्मों के बारे में। साल 1986 में Mithun Chakraborty साहब ने लगभग 16 फिल्मों में काम किया था। हम बात करेंगे इन सभी फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से लेकर इनकी परफॉर्मेंस तक, इन सभी फिल्मों के Budget के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में, तो सारी जानकारी आपको देने वाला हूं इस वीडियो में, तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले साल 1986 में आई स्वर्ग से सुंदर फिल्म के बारे में। जितेंद्र, Mithun Chakraborty, जयाप्रदा और पद्मिनी कोल्हापुरे इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था के बपाहिया ने। Budget इस फिल्म का तकरीबन 90 लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 3 करोड़ 75 लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 7 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक फैमिली ड्रामा रोमांस से भरपूर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। अगली फिल्म है Avinash. 12 दिसंबर 1986 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Mithun Chakraborty, परवीन बॉबी और पूनम ढिल्लो इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था उमेश मेहरा ने। Budget इस फिल्म का तकरीबन 1 करोड़ 25 लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 2 करोड़ 80 लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 4.5 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। अगली फिल्म है Dilwala. 7 फरवरी 1986 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Mithun Chakraborty, मीनाक्षी और स्मिता पाटिल इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था के मुरली मोहना राव ने। Budget इस फिल्म का तकरीबन 1 करोड़ 50 लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 2 करोड़ 85 लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 5 करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई थी। अगली फिल्म की बात करें तो फिल्म का नाम है Muddat. 20 जून 1986 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Mithun Chakraborty, जयाप्रदा और पद्मिनी कोल्हापुरे इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था के बपाहिया ने। Budget इस फिल्म का तकरीबन 1.5 करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 3 करोड़ 50 लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 5.5 करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। अगली फिल्म है Jaal. 14 फरवरी 1986 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Mithun Chakraborty, जितेंद्र और रेखा इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था उमेश मेहरा ने। Budget इस फिल्म का तकरीबन 1.5 करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 3 करोड़ 30 लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 6 करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। अगली फिल्म है Aisa pyar kahan.
14 नवंबर 1986 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Mithun Chakraborty, जितेंद्र, जया प्रदा और पद्मिनी कोल्हापुरे इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था विजय सदाना ने। Budget इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ अस्सी लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ पैंतीस लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन पांच करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक ड्रामा रोमांस से भरपूर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई थी। अगली फिल्म है मैं बलवान। 28 नवंबर 1986 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Mithun Chakraborty, धर्मेंद्र और मीनाक्षी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था मुकुल एस आनंद ने। Budget इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने दो करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन साढ़े तीन करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। अगली फिल्म है जिंदगानी। तीन जुलाई 1986 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Mithun Chakraborty, राखी और रति अग्निहोत्री इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था प्रभात रॉय ने। Budget इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ बीस लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने ढाई करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन चार करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। अगली फिल्म है एक और सिकंदर। Mithun Chakraborty, अनीता राज, राकेश रोशन और रति अग्निहोत्री इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था भास्कर सेट्टी ने। Budget इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने एक करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन साढ़े तीन करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। अगली फिल्म है शीशा। Mithun Chakraborty, मुनमुन सेन और विजयेंद्र घाटे इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था बासु चटर्जी ने। Budget इस फिल्म का तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने एक करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन दो करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। अगली फिल्म है प्यार के दो पल। फिल्म रिलीज हुई थी 15 अगस्त 1986 को और फिल्म में हमें नजर आए थे Mithun Chakraborty, जया प्रदा और सिंपल कपाड़िया। फिल्म को डायरेक्ट किया था राजीव मेहरा ने और Budget इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने डेढ़ करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन ढाई करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। अगली फिल्म है नसीहत। 25 जुलाई 1986 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Mithun Chakraborty, राजेश खन्ना, शबाना आजमी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था अरविंद सेन ने। Budget इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने दो करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन तीन करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी।
अगली फिल्म है किस्मत वाला। Mithun Chakraborty, रंजीता, आशा पारेख और प्रेम चोपड़ा इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था एस डी नारंग ने। Budget इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ तीस लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने नब्बे लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन एक करोड़ पचास लाख रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। अगली फिल्म है Karamdaata. 1986 में रिलीज हुई थी ये फिल्म भी। Mithun Chakraborty, शक्ति कपूर और शम्मी कपूर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था शशिलाल के नायर ने। Budget इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने एक करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन दो करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। अगली फिल्म है अम्मा। नौ मई 1986 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Mithun Chakraborty, राखी, अशोक कुमार और नीता मेहता इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था जितेन ने। Budget इस फिल्म का तकरीबन 80 लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 50 लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन एक करोड़ रुपए की कमाई की थी। और ये एक ड्रामा, एक्शन, रोमांस से भरपूर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। और साल 1986 में Mithun Chakraborty साहब की सोलहवीं फिल्म है बात बन जाए। 16 मार्च 1986 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Mithun Chakraborty, जीनत अमान, संजीव कुमार और राज बब्बर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था भारत रंगाचार्य ने। Budget इस फिल्म का तकरीबन ढाई करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने एक करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन दो करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। तो दोस्तों साल 1986 में इन 16 फिल्मों में काम किया था Mithun Chakraborty साहब ने। इनमें से ज़्यादा ज़्यादातर फिल्में हिट रही, सुपर हिट रही और एवरेज रही। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अब इस साल 1987 का Mithun Chakraborty साहब का सभी फिल्मों का वीडियो बनाना चाहिए या नहीं, कमेंट में येस और नो जरूर लिखिएगा। Thank you.